आज हम पाठ चार मित्रता का भाषा अभ्यास कार्य करेंगे। सबसे पहला प्रश्न देखिए, पाठ मित्रता में आए क सूची वाले शब्दों को ख सूची में दिए गए गए इनके अर्थ से मिलाइए। ये क में ये शब्द दिए हुए हैं, सतर्क, प्रसन्न, भूमि, मित्रता, सुगंध। इनको ख वाले, ख की साइड पे अर्थ है, तो इन अर्थ के शब्दों के साथ हमने मिलाने। लेकिन सबसे पहले हम इन शब्दों के आगे इनके नंबर क, ख, ग, घ, अ लिख देते हैं, ताकि हमें आपस में मिलाने में, मिलान करने में आसानी हो जाए। अब देखिए कि यहाँ पर क शब्दों के अर्थ हैं ख में, तो हमने इनको ढूंढकर इनके पीछे हमने वही नंबर डालने हैं जो कि इनके आगे हमने लगाए हैं। पहला है सतर्क, सतर्क सावधान, सावधान के पीछे हमने क्या लगाया? क। प्रसन्न, खुश, खुश के पीछे हमने क्या लगा दिया? ख। भूमि, भूमि जमीन, ग। मित्रता, दोस्ती, दोस्ती के पीछे घ। सुगंध, खुशबू, अण। तो इस प्रकार से हमने देखा कि ये जो क वाले शब्द हैं, इन शब्दों के अर्थ क्या है यहाँ पर दिए हुए हैं। जैसे सतर्क, सावधान, प्रसन्न, खुश, भूमि, जमीन, मित्रता, दोस्ती, सुगंध, खुशबू। ये शब्द क्या है, इनके अर्थ है। इन शब्दों को एक जैसे समान शब्दों के अर्थ है, एक जैसे अर्थ है। प्रसन्न को खुश भी कहते हैं, खुश को प्रसन्न भी कहते हैं, तो समानार्थक शब्द हैं ये। तो यहाँ पर नेक्स्ट आ जाइए, प्रश्न नंबर दो देखिए, दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। अब इन वाक्यों को हमने ध्यान से पढ़ना है और देखना है कि इसमें क्या चीज़ हमें बताई गई है। जैसे क, सुंदर वन में आम का एक पुराना पेड़ था। अब पुराना जो है वो डार्क काले रंग में लिखा हुआ है, तो हमने इस शब्द को ध्यान दिया इस शब्द के ऊपर। ख, सलोनी मीठे स्वर में गाती, मीठे इस शब्द पर भी हमने ध्यान देना है। ग, आम के पेड़ के आसपास हरी घास और झाड़ियाँ थी। हरी हरी शब्द पर भी हमने ध्यान देना। घ, सलोनी उसे मीठे मीठे आम देती। मीठे मीठे शब्द को भी डार्क उसमें ब्लैक में लिखा हुआ है, तो हमने इस शब्द को भी ध्यान देना है। अब हम देखते हैं कि ये क्यों हमने ध्यान दिया, क्यों इसको मोटे मोटे और काले काले शब्दों में लिखा है। तो अब लिखा है ऊपर दिए गए वाक्यों में मोटे काले शब्द जिन शब्दों की विशेषता बता रहे हैं उन्हें लिखिए। अब विशेषता बताने वाले शब्द बताने, ये जो है पुराना, मीठे, हरी, मीठे मीठे, ये सारे शब्द क्या हैं? विशेषता है। इस विशेषता ये किसकी बता रहे हैं, कौन से शब्दों की बता रहे हैं, उन शब्दों को हमने यहाँ पर लिखना है। जैसे सुंदरवन में आम का एक पुराना क्या था, पेड़ था। तो पुराना किसकी विशेषता है? पेड़ की, कि पेड़ कैसा था, पुराना था। तो अब एक चीज़ आपने और ध्यान देनी है कि विशेषता बताने वाले शब्दों की परिभाषा आपको पता होना चाहिए कि विशेषण की परिभाषा क्या है। सबसे पहले मैं आपको यही बताती हूँ कि परिभाषा अगर आएगी तो आपको प्रश्न का उत्तर देने में आसानी हो जाएगी। विशेषता क्या होती है? गुण, दोष, है ना। तो वो क्या है? विशेषता की परिभाषा क्या है कि जिन शब्दों से हमें संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता पता चलती है उसे हम विशेषण शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर संज्ञा शब्द क्या है? पुराना तो विशेषता है। संज्ञा शब्द किसकी विशेषता बता रहा है? पेड़ की। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? पुराना पेड़, पुराना पेड़। आप पेड़ के नीचे भी अंडरलाइन कर ले कि पेड़ कैसा है, पुराना है। नेक्स्ट है सलोनी मीठे स्वर में गाती। स्वर मीठे कैस क्या चीज़ है? स्वर। स्वर क्या होता है? आवाज़, है ना। तो स्वर जो है वो हमारी क्या है, कैसी है? स्वर संज्ञा शब्द है, इसकी विशेषता क्या है, कैसी है? स्वर कैसे है? मीठे है। तो यहाँ पर स्वर लिखेंगे, स्वर कैसे है? मीठे। नेक्स्ट ग, आम के पेड़ के आसपास हरी घास और झाड़ियाँ थी। हरी, हरी क्या विशेषता है, किसकी विशेषता है, क्या चीज़ हरी थी? घास और झाड़ियाँ। क्या लिखेंगे यहाँ पर? घास और झाड़ियाँ, दोनों ही कैसी थी? हरी भरी थी।
यहाँ पर आप सिर्फ खाली घास भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दोनों शब्द दिए हुए हैं तो आपने दोनों शब्दों का ध्यान रखना है कि हरी क्या थी, घास और झाड़ियाँ थी। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए घ, सलोनी उसे मीठे मीठे आम देती। मीठे मीठे क्या चीज़ देती? मीठे मीठे किसकी विशेषता है? कैसे थे आम? मीठे मीठे। क्या आम मीठे क्या है? आम। हो गया क्लियर। अब आ जाइए नीचे, मैंने आपको कहा था ना कि आपने पहले जो है परिभाषा की तरफ भी ध्यान देना है, तो नीचे आपने ये बातें दोनों याद करनी है। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। अभी मैंने बताया था कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या बताते हैं, कहते हैं हम विशेषण शब्द कहते हैं। ठीक है, और जिसकी विशेषता बताई जाए, यानी कि किसकी विशेषता बताई जाए, जिसकी भी संज्ञा या सर्वनाम की जो विशेषता बताते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? विशेष्य। क्या बोलते हैं? विशेष्य कहते हैं। विशेष्य शब्द कौन से होते हैं? संज्ञा या सर्वनाम। विशेष्य संज्ञा शब्दों को बोलते हैं। विशेष्य किसको बोलते हैं? संज्ञा शब्दों को बोलते हैं। तो इसकी विशेष संज्ञा शब्दों की विशेषता जो बताए उसे क्या बोलते हैं? विशेष्य। तो आपने ये दोनों परिभाषाएं जो है ये आपने याद करनी है। यहाँ पर हम लिख रहे हैं लर्न, लर्न it. ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान रखें, हमने गलत स्पेलिंग लिख दी थी, तो आप सब बच्चों ने क्या लिखना है यहाँ पर? लर्न, याद करेंगे ये। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट उस पे। नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर तीन, नीचे दिए गए शब्दों के लिए सही विशेषण शब्द छांट कर लिखिए। अब विशेषण शब्द हमने अभी पता चला हमें कि विशेषण शब्द किसे कहते हैं। जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को हम क्या बोलते हैं? विशेषण शब्द बोलते हैं। अब यहाँ पर ये बॉक्स में कुछ शब्द दिए हुए हैं, बूढ़ी, ऊंची, बड़ा, बुरे। इन शब्दों को ध्यान से हमने देखना है। अब इन शब्दों को इस खाली जगह पर हमने इन शब्दों के आगे लिखनी है। जैसे कि अब डैश जाल, डैश झाड़ी, डैश दिन, डैश लोमड़ी। अब जो उचित विशेषण शब्द है वो हमने इसके आगे लिखना है। ये सारे के सारे शब्द क्या हैं? संज्ञा शब्द है।
संज्ञा शब्द है ना, संज्ञा शब्द की जो विशेषता बता रहे हैं उनको विशेषण बोलते हैं। अब जाल कैसा है? बड़ा। जाल के ऊपर हमने बड़ा लिखा, यहाँ पे का लिख दिया, ठीक है। फिर इसके बाद डैश झाड़ी, झाड़ी कैसी है? ऊंची, ख लिख दिया इसके आगे, ख। डैश दिन, कैसे दिन है? बुरे दिन, ग लिख दिया इस यहाँ पर। डैश लोम, लोमड़ी, लोमड़ी कैसी है? बूढ़ी, यहाँ पर घ लिख दिया। तो ये शब्द हमने लिखे, इन शब्दों को हमने यहाँ से अब उतारना है। यहाँ पर लिखेंगे हम जाल कैसा है, जाल कैसा है? बड़ा। झाड़ी कैसी है? ऊंची। झाड़ी कैसी है? ऊंची। दिन कैसे है? बुरे। और लोमड़ी कैसी है? बूढ़ी। तो हमने ये संज्ञा शब्द दिए हुए हैं, इसकी विशेषता बताने वाले शब्दों को ऊपर यहाँ बॉक्स में से ढूंढकर सही विशेषण शब्द को हमने यहाँ पर लिखा है। तो ये आपको सबको पता चल गया। बड़ा जाल, ऊंची झाड़ी, बुरे दिन, बूढ़ी लोमड़ी। तो क्लियर हो गया सब बच्चों को कि विशेषण शब्द किस कौन से होते हैं? जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। और विशेष्य कौन से होते हैं? संज्ञा शब्द। ये विशेष्य है, ये विशेषण है। हो गया क्लियर? नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर चार। नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द छांट कर लिखिए। पर्यायवाची शब्द छांट कर हमने लिखने हैं, लिखिए। तो आपने ये बॉक्स दिया हुआ है, इस बॉक्स को अच्छी तरह से देखिए, इसमें बहुत सारे शब्द दिए हुए हैं। हरिण, खग, कानन, वृक्ष, वन, तरु, मृग, पंछी। अब ये इन शब्दों में से हमने यहाँ पर शब्द पर्यायवाची लिखने हैं कि इन पर्यायवाची क्या शब्द होते हैं कि इसको और भी क्या कहते हैं, यानी कि समानार्थक जैसे शब्द होते हैं वैसे ही होते हैं पर्यायवाची शब्द, ठीक है, समान अर्थ वाले, कि एक जैसे अर्थ निकल रहे हैं जिसको। पेड़, यहाँ पर क है पेड़, ख है जंगल, ग है हिरण, घ है पक्षी। पेड़, पेड़ को और क्या कहते हैं? पेड़, पेड़ को क्या बोलते हैं? वृक्ष। क्या बोलते हैं? वृक्ष। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? वृक्ष।
ठीक है। और दूसरा क्या बोलते हैं? तरु। तरु का अर्थ क्या होता है? पेड़। वृक्ष का क्या अर्थ होता है? पेड़। तो तरु, तरु और पेड़ एक ही चीज़ है, वृक्ष एक ही चीज़ है। नेक्स्ट है जंगल। जंगल को हम क्या बोलते हैं? कानन। क्या बोलते हैं? कानन, जंगल। और जंगल को क्या बोलते हैं? वन। क्या बोलते हैं? वन। वन को जंगल बोलते हैं, कानन को भी जंगल बोलते हैं। ठीक है। अब आता है हिरन। हिरन को हरिण, आपने पढ़ा था हरिण, हिरन। हिरन को हरिण बोलते हैं। और क्या बोलते हैं? मृग। क्या बोलते हैं? मृग। मृग को हिरन भी बोलते हैं और हिरन को मृग भी बोलते हैं और मृग हिरन को मृग भी बोलते हैं। दोनों तरह से बोला जा सकता है ये। तो नेक्स्ट आता है पक्षी। पक्षी को क्या बोलते हैं? खग। खग मीन्स पक्षी। और पंछी भी बोलते हैं इसे। पंछी मीन्स पक्षी, खग, कुछ भी बोल सकते हैं इसे आप। तो ये इस प्रकार से पर्यायवाची शब्द हैं। लेकिन एक बात और चीज़ सुनिए, अगर आपके पास बॉक्स है तो आपने इसी ऑप्शन में से ढूंढकर यहाँ पर लिखने हैं शब्दों के, शब्दों को, इसके अलावा नहीं लिखने। अगर मान लो आपको पता भी है कि पेड़ को वृक्ष कहते हैं, तरु कहते हैं, और क्या कहते हैं, कुछ और कहते हैं, तो अगर आपको पता है तो वो नहीं लिखेंगे, क्योंकि हमने इस बॉक्स में से ही छांट कर लिखनी है। अगर ये मान लो बॉक्स नहीं दिया हुआ, फिर आप जो अन्य इसको कुछ बोलती हैं तो आप उसको भी लिख सकते हैं। ठीक है ना। तो इस चीज़ का आपने विशेष ध्यान देना है। अब आ जाइए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच। नीचे दिए गए वाक्यों में से संज्ञा शब्दों के नीचे रेखा खींचिए। संज्ञा शब्द, संज्ञा शब्द आपको पता होना चाहिए कौन से हैं संज्ञा शब्द। जिन शब्दों से, या परिभाषा मैं बता रही हूँ आपको, सबने बच्चों ने ध्यान रखनी है। जिन शब्दों से किसी वस्तु, स्थान या व्यक्ति के नाम का पता चले या बोध हो, उसे हम संज्ञा शब्द कहते हैं। संज्ञा शब्द किसे कहते हैं? जिन शब्दों से हमें किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का पता चले या बोध हो, उसे हम संज्ञा शब्द कहते हैं। अब यहाँ पर संज्ञा शब्दों के नीचे हमने क्या लिख करनी है? रेखा खींचनी है। जैसे कि यहाँ पर शब्द दिया हुआ है, शिकारी जाल बिछाकर पशुओं को पकड़ते थे। अब इसमें एक संज्ञा शब्द से अनेक शब्द भी हैं, बहुत सारे हैं। जैसे शिकारी शब्द है, ये संज्ञा शब्द है, नाम है। जाल है, ये भी नाम है, संज्ञा शब्द है। पशुओं, ये भी आपका संज्ञा शब्द है, पशुओं। तो यहाँ पर जो है हमने संज्ञा शब्दों के नीचे अंडरलाइन किया।
ख, मुझे हरी घास के एक मैदान का पता है। मुझे हरी घास, घास क्या है? संज्ञा शब्द है, के एक मैदान, मैदान भी संज्ञा शब्द है, का पता है। ग, उस पेड़ पर सलोनी कोयल का एक घोंसला था। अब यहाँ पर उस पेड़, पेड़ क्या है? संज्ञा शब्द है। सलोनी क्या है? संज्ञा शब्द है। कोयल क्या है? संज्ञा शब्द है। और घोंसला क्या है? संज्ञा शब्द है। तो हमारी परिभाषा में हमने बताया था कि जो किसी व्यक्ति का नाम, वस्तु या स्थान के नाम को हम संज्ञा शब्द कहते हैं। तो हमने इन शब्दों में हमारे पास, इन वाक्यों में हमारे पास बहुत सारे संज्ञा शब्द थे जिनके नीचे हमने रेखा खींची है। तो आपको इनका सबका संज्ञा शब्दों के बारे में पता चला और साथ में संज्ञा शब्दों की आपने परिभाषा को भी जाना। तो आपने इस परिभाषा को अपने दिमाग में ध्यान से रख से रखना है अपनी थिंकिंग बॉक्स में, ताकि आपको जब मैं पूछूं तो आपको संज्ञा शब्दों का पता होना चाहिए कि संज्ञा किसे कहते हैं। अब अगला प्रश्न जो है हम कल करेंगे, आज हम यहीं तक करेंगे। तो अब हम विश्राम लेते हैं। Thank you.